हेलो फ्रेंट आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि बिना ओयल के आप लॉकी की सबजी कैसे बना सकते हैं और यह बहुत ही जल्ली जटपट बन जाती है सबजी तो आएए देखते हैं कि हम इस सबजी को किस तरीके से बना सकते हैं अपने घर में तो फ्रेंट्स मैंने यह लॉकी लू है और इनको मैं अब छोटे चोटे टुकड़ों में काटूंगी और यह बहुत महीन टुकड़े होने चाहिए ज्यादा मोटे नहीं होने चाहिए तब ही सबजी आपके अच्छी सी गलेगी और खाने में भी टेस्टी रहेगी तो देखे इस तरीके से आपको चौP करना है तो फ्रेंट्स आप दे सकते हैं यह लौकी है जिनको मैंने 300 ग्रांव लिया है और यह थोड़ा सा जीरा लिया है चुटकी भर और हरी पिच ली है जिनको मैंने शोटे-चोटे पीस में कट किया है इसके अलावा मैंने गालिक लिया है जिन्हें मैने कट किया है तो फ्रेंटस आप देशकते हैं ये मैंने कुछा लिया है और एक तो खाली है और लो फ्रेम पे मुरा गैस भी है और इसमें पिल्कुल मैने तेल दी काट की अगा है अब आप देखिए, मैं सबसे पहले इसमें जीरा डालूँगी तो फ्रेंट साब देख सकते हैं मेरा जीरा भुन गया है मैंने अब इसमें खरी मुची डाल दी है फिर इसके बाद मैं एक गालिक डाल दूंगी इसको मैंने छोटे चुक्र में चौक कर लिया था और इसको हलका सा मैं घुमा दूंगी अपने कुकर से ताकि यह थोड़ा सा पग जाए फिर साथ ही साथ अब मैं इसमें लौकी डाल दूंगे जो मैंने काटी में चौक की थी यह 300 ग्राम की लौकी है तो इसमें बिलकुल पानी नी पढ़ेगा यह बिलकुल ऐसी रहेगा और फिर आपस को थोड़ा गुमा के अब इसमें मैंने नमक इसमें डाल दिया कर अब मैं इसमें एक चुपकी बहुत हल्गी डालूंगी क्योंकि मुझे लौकी साथी में हल्की हल्गी का खलग पसंद आता है और अब इसको मैं प्रोग मांके फिर मैं इसमें लेड बंद रहे और दो सिप्टी आने तक मैं इसका अधिजार करने गों तो पिर मैं इसका अब दो सिप्टी आ चुकी है और अब इसका लेड ओपन करने गाली हूं और देख में जाहते हूं कि इसमें कैसा भी वोकी साथी दिख रहे है थोड़ा सा पानी इसमें छोड़ा है तो अब इस पानी को हम थोड़ा सा और पका लेंगे उपन करके अब हमें इसके लिटनी जाफ में यूज कर सकते हैं अब मैं इसको अपने बुल में ट्रांस्पर करने दुर मूदे ही तो फरिंड आप ने की बे sweeping यह उसमें को पर जाहतते हैं तो जाफ जाब है लेखKS अब देखने की पासंते हूं प्लिज अ प्लिंड होक्वात झानना अ